Hello friends, Welcome back to You Helping Eye TV Friends जो महिलाइं प्रेग्नेंट होती हैं, उन्हें डॉक्टर समय समय पर अल्टर्राउन करवाने के लिए कहते हैं लेकिन अधितर महिलाओं को यह पता नहीं होता है कि अल्टर्राउन करवाने से पहले क्या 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 करके जाना चाहिए और क्या क्या नहीं मेरी एक सब्सक्राइबर ने मुझसे पूछा कि क्या मैं खा अल्टर्राउंड की पहले हम खाना खा सकते हैं तो आज हम इन्हीं सब बातों पर बताने वाले हैं तो चलिए फ्रण सुरू करते हैं की यानि आपको बात्रूम लगी होना चाहिए opened आपको बात्रूम लगी होनी चाहिए 1 में दिक्कत कुछ कुछ नहीं होती है लेकिन पानी पीने से आपको तेजी से बातरूम आईगी और आपसे सहन नहीं होगा और आपको रोपने में काफी दिक्कत होगी इसलिए घंटे दो घंटे पहले पानी ना पिए लेकिन उससे पहले इतना पानी जबूर पी लें ताकि आपको बात्रूम आने का एहसास होने लगे यूंकि इतना याद रखिए कि अल्ट्राशाउंड की दोरान जितना अच्छा आपका ब्लेडर भरा होगा उतनी अच्छी ही आपकी रिपोर्ट आएगी ब्लेडर भरा होने से बच्चे की बिकास लेकर हर एक्टिविटी का पता साफ साफ चल जाता है बच्चा अच्छी से फ्लोइंग करता है जिससे सारी चीज अच्छी से क्लियर आती है और रिपोर्ट भी बिल्कुल सही आती है तो फ्रेंट्स उमीद करती हूं कि आपको इवीडियो पसंद आया होगा यदि फ्रेंट्स वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए शेयर करिए और ऐसी वीडियो जब आप देखना चाहते हैं तो हमारी चैनल हेल्पिंग आई टीवी को सब्सक्राइब करना मत बुलिएगा थैंक्यू